शर्में बट्तिक औरना संक्रमन के बीच राहत की खबर आई है अब मरीजों को कोविट केर सेंटर में इलाज की सविधा मिल सकेगी जिला प्रशासर ने कोटा युनिवर्सिटी के 20 बड़े हॉल में 10 हॉल को कोविट केर सेंटर के रूप में अधिकरहित किया है ये कोविट सेंटर मेडिकल कॉलेज के अधिन संचालित होगा इसके संचालन की जिम्मेदारी नगरविकास नियास को सौपी गई है नगरविकास नियास के तहसीलदार वे अन्य स्टाफ में भवन को अपने कपजे मिलीकर सोचल डिस्टेंसिंग रखते वे पलंग लगवा दिये हैं नगरविकास नियास के तहसीलदार गजेंटर ने बताया है युनिवरसिटी के एक-एक हॉल में 25-30 बैड लगाने की शमता है हॉल में अटैच बड़ा बात्रूम भी है जहां मरीजो कुनहाने की व्यवस्ता रहेगी फिलहाल सो पलंग लगाए गए हैं अधिग्रहित भवन में 500-700 बैड लगाये जाने की व्यवस्ता है जहां CMHO वेडिकल कॉलेज प्रिशासन की और से बैड उपलब्ट करवाये जा रहे है जिनमें आवर्शक्ता पढ़ने पर कोविड रोग्यों का इलाज किया जाएगा अधिग्रहन के बाद इन हॉल में पावर पॉइंट लगाये जा रहे है जहां काम ऑक्सिजन के जुरत वाले मरीजों का भी इलाज किया जा सकीगा बाद जिला प्रशासन की टीम कोटा के रिवार की लोग कोटा के समाने से मर्थी में उखा रहे हुए इस पूरे बावन को हमने पहले ही कभजे में लिया हुए और जो बैड हमें से मेचो साब नी दीटेव हमने अब आले लगागी है बैड वोट पाफ तो हो रहे है अधि काय जा रहा है आज से उसका पादम शुवारम हो जाएगा कल से उसमीन है अधि कोटा करेंगे अधि कोटा कोटा करेंगे करेंशन चालू हुजाएगे अधि किल्टू मारा यह रहना चाहिए कि हो माइशन चाहिए जो इनिशेल स्टेट पर रिक्वारमेंट है जिसकी 90 से थोड़ा सा नीचे एक दो परसेंट 88, 87 अगर हम ऑक्सिजन कंसेंट्रेटर पर रख देते हैं तो वो 90,92 पर आजाता है उसको वहाँ रख सकते हैं और कोट का जो प्राइमरी इलाज है वो हम उसको वहाँ देते रहेंगे अगर महां वह सीवेरिटी बढ़ती है और उसकी ऑक्सिजन फाल होता है तो ही हम उसको जो है टर्सरी लेवर पर रख करेंगे अन्यता नहीं करेंगे वहाँ पर जो है सुधा सभी रहेगी उसको बेट रहेगा और करेंगे